स्टूडेंट्स, मैं फिर आ गया हूँ तुम लोगों के साथ। देखो दोस्तों, कल आ, हम लोग क्या पढ़े थे? एनिलिन पढ़े थे और क्या मैस एंड वेट पढ़े थे। एनिलिन एक एक्स्ट्रा टॉपिक था, मैंने बता भी दिए थे। तो आज हम लोग वही Gravitation chapter का और एक पार्ट है जो acceleration due to gravity and its expression, कैसे एक्सप्रेस करेंगे वो भी बताएँगे, और उसके साथ साथ acceleration due to gravity actually में होता क्या है वो सब बताएँगे, और क्या-क्या फैक्टर इफेक्ट करता है acceleration due to gravity में, और कैसे हम लोग न्यूमेरिकल्स को कैलकुलेट करेंगे, ये सब आज के इस वीडियो में तुमको मिल जाएगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो friends, acceleration due to gravity ये क्या होता है? What is acceleration due to gravity? समझो पहले, एक बॉडी है हम लोगों के अर्थ सरफेस के ऊपर और वो अनबैलेंस्ड फोर्स में एक्ट कर रहा है, मतलब उसके ऊपर एक अनबैलेंस्ड फोर्स एक्ट कर रहा है, कभी बढ़ रहा है कभी कम रहा है। सो एज्यूम कर लो कि बढ़ रहा है, it produces acceleration. Whenever a body falls freely towards the earth under the effect of gravitational pull. अब देखो, एक हम लोगों का ऊपर में है किसी भी चीज़, उसके ऊपर अगर अनबैलेंस्ड फोर्स एक्ट करेगा तो उसमें एक्सेलरेशन जनरेट होगा। और ऐसे मानो कि किसी भी बॉडी ऊपर से नीचे गिर रहा है अर्थ सरफेस के ऊपर, तो उसमें क्या करेगा, अर्थ एक फोर्स से उस बॉडी को खींचेगा, that is gravitational pull. Its velocity changes with time. इसका तो ऊपर से जो गिर रहा है उसमें भी अनबैलेंस्ड फोर्स एक्ट कर रहा है और उसका वेलोसिटी भी टाइम के हिसाब से चेंज होते जा रहा है, ठीक है, which produces acceleration. अगर वेलोसिटी चेंज होगा, मान लो you velocity में पहले मूव कर रहा था, फिर अचानक we velocity में आ गया, in a in a time, in a specific time, then it will be क्या, ये क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है ना। तो इसका मतलब है अगर वेलोसिटी चेंज हो रहा है, किसी भी बॉडी ऊपर से गिरेगा तो उसका वेलोसिटी बढ़ेगा, और वेलोसिटी जब बढ़ेगा तो उसमें एक्सेलरेशन जो होता है, मतलब वो एक अलग एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगा, जो एक्सेलरेशन ज़्यादा होता है, मतलब उसमें एक एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा। Therefore the acceleration produced in the motion, so उस मोशन, वो बॉडी मूवेबल है, सो उस बॉडी में मोशन चलेगा, और वो acceleration produced in the motion of body under the effect of gravity, किसके वजह से ये एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ ये पहले समझो। किसी भी बॉडी को अगर अर्थ खींचेगा तो Gravity के वजह से हुआ, gravity के वजह से उसका एक्सेलरेशन बढ़ा है, मतलब एक्सेलरेशन हुआ इसीलिए वेलोसिटी का चेंज हुआ इन अ स्पेसिफिक टाइम, और इसी को हम लोग कहते हैं acceleration due to gravity. Gravity की वजह से हुआ इसीलिए acceleration due to gravity. बहुत सिंपल भाषा में कहे तो ऊपर से किसी भी बॉडी नीचे आ रहा है, उसका वेलोसिटी चेंज हो रहा है, किसके लिए चेंज हो रहा है? एक्सेलरेशन हो रहा है उसमें। और एक्सेलरेशन कैसे हो रहा है? Due to gravity, due to gravity, इसीलिए हम लोग इसको कहते हैं acceleration due to gravity. I think तुमको acceleration due to gravity concept एकदम क्लियर है। चलो एक चीज़ नोट कर लो, हम लोग जब acceleration due to gravity find करेंगे किसी भी बॉडी में, सो वहाँ पे एयर रेसिस्टेंस को इग्नोर करना पड़ेगा। देखो अगर तुम एयर रेसिस्टेंस को पकड़ोगे तो कभी-कभी क्या होता है, कुछ-कुछ बॉडी ऐसा भी होता है जिसके एयर रेसिस्टेंस के वजह से वो ऊपर भी चले जाता है, उसका वेलोसिटी भी कम हो जाता है। तो हम लोग यहाँ पे एयर रेजिस्टेंस को इग्नोर कर देंगे, ठीक है। अब एक्सप्रेशन पे आ जाते हैं, ज़्यादा बात ना बोल के। देखो एक्सप्रेशन कुछ भी नहीं है। If M is the mass of the earth, अच्छे से समझो, ये जो साइड में फिगर बना हुआ है इसको अर्थ समझो, ठीक है। If M is the mass of the earth, bigger M is the mass of the earth and R is the distance between the body and the earth as shown in figure. देखो आर क्या है, बॉडी से उसका अर्थ का जो सेंटर है उसका डिस्टेंस को आर से डिनोट कर रहा है, ठीक है। देन द ग्रेविटेशनल फोर्स, तब ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होगा? अब attraction between them as given by Newton's law of gravitation. पहला लॉ से हम लोगों को पता चल रहा है कि यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स कितना काम करेगा, F equals to G M into M by R square. Simply, बहुत ही सिंपल होता है, ठीक है। अब देखो, अब थोड़ा सा फिगर को अलग से समझो। If the height of the body from ground is negligible, एक बॉडी ऊपर में है, अर्थ के ऊपर में है, उसका हाइट अर्थ से नेग्लिजिबल है, फ्रॉम ग्राउंड इज नेग्लिजिबल, मतलब कितना भी बहुत बहुत कम है। तुम किसी भी बॉल को फेंक दिया तो उसका जो हाइट होता है वो ग्राउंड से बहुत नेग्लिजिबल है। एज कंपेयर टू किसके, किसके कंपैरिजन में वो नेग्लिजिबल है, वो अर्थ का रेडियस का कंपैरिजन पे नेग्लिजिबल है। देखो ना फिगर देखो, यहाँ पे आर, आर ये जो बिग are देख रहा है ये है रेडियस, और ये जो हाइट है बहुत छोटा है, देखो कितना छोटा। So as compare to its, we say that as compare to it equals to negligible, मतलब कितना कम है, ground is negligible compare to the radius of the earth. तो अगर हम लोग इसको नेग्लिजिबल कहते हैं तो क्या हो जाता है, big R equals to R smaller R. Distance from the body to centre of the earth is approximately equal to radius.
यही हो जाता है। मतलब जब हम लोग इसको नेग्लिजिबल पकड़ेंगे तब distance from the body to centre of the earth, उस बॉडी से सेंटर ऑफ the earth का जो हाइट है that equals to the radius of the earth. दस हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसलिए जब R equals to bigger R equals to smaller R proof हो गया तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, F equals to G M into M by R square. अब हम लोगों को थोड़ा सा डिराइव करना है। देखो, as discussed earlier, gravitational pull of the body towards the centre of the earth is weight. क्या होता है, जो वेट क्या होता है, ग्रेविटेशनल पुल से किसी भी बॉडी को सेंटर ऑफ the earth खींचेंगे तो उसको हम लोग वेट बोलते हैं। और वेट भी तो एक फोर्स होता है ना, because gravitational pull, wait भी यहाँ पे एक फोर्स होता है। और यहाँ पे अगर एफ के जगह मैं डब्ल्यू लगाऊँ, मतलब वेट लगाऊँ, तो वेट का मतलब होता है एम जी, तुम लोगों को पता है मास इनटू gravity. सो हम लोग यहाँ पे एम जी लगा के G M into M by R square. So क्या होगा, G equals to G bigger M by R square. समझ में आ गया, Clear Cut समझो। देखो, gravitational pull of the body towards the centre of the earth, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेट बोलते हैं। और देखो ये जो बॉडी है ना, ये हर वक्त अगर अर्थ से कुछ भी डिस्टेंस पे हाइट पे है तो उसको अर्थ का जो सेंटर है उसी में खींचेगा, मतलब उतना ही ग्रेविटेशनल पुल से वो खींचेगा। और जो उसका रेडियस होगा ये तो तुम लोगों को पता ही चल गया। और वो जो वेट होता है उसका वैल्यू क्या होता है, mass into gravity, W equals to M G. So weight भी एक फोर्स होता है। क्यों फोर्स होता है बता दिए, क्योंकि ग्रेविटेशनल पुल ही वेट होता है। ये हम लोग पढ़े थे वेट एंड मैस का मतलब डिफरेंशिएशन में, याद कर लो एक बार, वेट एंड मैस का डिफरेंशिएशन में हम लोग पढ़े थे weight is a force that is gravitational pull, और वो होता है एम जी। अगर हम लोग एफ के जगह एम जी लगा देंगे तो क्या आ जाएगा, G bigger M into M by R square equals to M G, and G equals to G into bigger M by R square. समझ में आ गया? अब देखो, this is the relation between acceleration due to gravity and gravitational constant. ये जो स्मॉलर जी है ये acceleration due to gravity है, और जो बिगर जी है ये है तुम्हारा gravitational constant. If the values of radius and the mass of the earth are known, the value of acceleration due to gravity on the earth surface can be calculated. अगर तुमको अर्थ का रेडियस पता है और जो मैस है और जो अर्थ का मैस है वो भी पता है, तो किसी भी बॉडी का, किसी भी ऑब्जेक्ट का तुम ये पता कर सकते हो कि acceleration due to gravity कितना होगा। Acceleration due to gravity on the earth surface क्या होगा, कैसे होगा, निकल जाएगा। ठीक है, अब देखो acceleration due to gravity इतना तक तो तुमको समझ में आ गया कि कैसे कैसे होता है, क्या होता है acceleration due to gravity. मतलब जो एक्सेलरेशन gravity के वजह से होता है उसी को acceleration due to gravity बोलते हैं। अब कुछ फैक्टर्स भी बनता है जो एक्सेलरेशन को अफेक्ट करता है, इस एक्सेलरेशन को जो अफेक्ट करता है कुछ फैक्टर्स ऐसा होता है, मैं बता रहा हूँ। देखो एक होता है एल्टीट्यूड। अगर एल्टीट्यूड बढ़ेगा, एल्टीट्यूड मतलब हाइट समझ सकते हो, if altitude is in high magnitude, अगर एल्टीट्यूड बढ़ेगा तो ग्रेविटेशनल मतलब acceleration due to gravity will be low. क्यों पता है? अगर कोई भी बॉडी कितना भी ऊंचा जाएगा, ऊंचा जाते जाते एक टाइम आ जाएगा जब क्या होगा, मतलब, अ, जब उसका ग्रेविटेशनल फोर्स ही नहीं रहेगा, वो स्पेस में चला जाएगा। सो, अगर हाइट बढ़ेगा, अर्थ से जितना हाइट तुम ऊपर जा सकते हो वैसे वैसे तुम्हारा ग्रेविटेशनल जो एक्सेलरेशन वो कम हो जाएगा। हेंस we कह सकते हैं कि inversely proportional to acceleration due to gravity. देखो यहाँ पे एक, अ, टेबल देखो, जीरो किलोमीटर में अगर तुम अर्थ सरफेस से जीरो किलोमीटर ऊपर हो तो यहाँ पे तुम्हारा acceleration due to gravity will be 9.82। अगर तुम 500 किलोमीटर ऊपर हो तो 8.28, ऐसे करके हिसाब होता है, ठीक है। ऐसे तुम जितना ऊपर जाओगे उतना acceleration due to gravity कम होते जाएगा। अब आते हैं डेप्थ के बारे में। देखो ये भी दूसरा फैक्टर है। अगर डेप्थ बड़ा, बड़ा हो जाएगा, मतलब जितना तुम अंदर जा सकते हो, अर्थ के सेंटर के तरफ अंदर जा सकते हो, if depth is in high magnitude then acceleration due to gravity will also be high. अगर जितना भी डेप्थ बड़ा होगा acceleration due to gravity also वो भी बड़ा होगा। पता चल गया? हेंस तुम इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कह सकते हो। अब देखो latitude, latitude third factor, mainly तीन फैक्टर काम करता है, और भी बहुत सारे करता है लेकिन वो अभी ज़रूरत नहीं है, ये भी ज़रूरत नहीं है, एक एक्स्ट्रा टॉपिक की तरह है। लैटिट्यूड समझो, जनरली अर्थ इज इलिप्टिकल होता है, अर्थ कोई सर्कुलर बॉडी नहीं होता है, इलिप्टिकल होता है। So R, R is the bigger radius is not same. अगर कोई इलिप्टिकल बॉडी का रेडियस तुम चारों तरफ से देखोगे तो अलग-अलग होता है। कैसे अलग-अलग होता है देखो, यहाँ पे एक फिगर बना हुआ है, ऐसे ही अर्थ का शेप है इलिप्टिकल, तो इधर का साइड जो रेडियस होगा इधर का साइड भी उतना होगा क्या? आर पी जो होगा आर ई वो तो नहीं होगा। इसका मतलब है इसमें दो टाइप का रेडियस होता है, इलिप्टिकल बॉडी में दो टाइप का रेडियस होता है, and that's are equilateral radius and polar radius. अगर तुम जिसके हिसाब से gravitational acceleration due to gravity निकालोगे उसी के हिसाब से तुमको रेडियस भी, रेडियस का वैल्यू भी लिखना पड़ेगा। अगर सब्सटेंस आर ई के तरफ है, इधर है, तो तुम आर ई मतलब gravitational acceleration due to gravitation, uh, That is equilateral radius का वैल्यू तुमको निकालना पड़ेगा। अगर तुम पोलर रीजन में किसी भी ऑब्जेक्ट का अर्थ का सरफेस से Acceleration due to gravity निकालोगे तो वो तुम, तुमको वहाँ पे पोलर रीजन का रेडियस लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो कुछ पॉइंट्स होता है जो तुमको याद रखना पड़ेगा, बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। न्यूमेरिकल्स करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होता है कुछ ऐसे जो तुमको याद रखना पड़ेगा। इफ हाइट इज गिवन, देखो कैसे तुम निकालोगे। इफ हाइट इज गिवन, इसके बाद वाला वीडियो में मैं न्यूमेरिकल्स लाऊँगा, इसी के हिसाब से बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आएगा तुम्हारे सामने, ठीक है। अगर तुमको हाइट दिया हुआ है तो तुम Acceleration due to gravity कैसे निकालोगे, ऐसे निकालोगे, g equals to G zero by one plus H by R square, R का होल स्क्वायर। यहाँ पे देखो G zero equals to gravity होता है, एच इक्वल्स टू हाइट होता है, R equals to radius of the earth होता है। बहुत सिंपल है, ऐसे तुम निकालोगे। ये मैं बता रहा हूँ क्योंकि इसके बाद मैं तुमको न्यूमेरिकल्स कराऊँगा और यहाँ पे मैं डायरेक्ट फार्मूला लिख दूँगा तो तुमको पता नहीं चलेगा, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ नोट कर लो। अगर हाइट गिवन है तो कैसे निकालोगे acceleration due to gravity, by this formula. अब ये फार्मूला को समझने का ज़रूरत नहीं है, ये अभी तुम लोगों का क्लास का नहीं है, ठीक है। If the height is smaller then क्या होगा, देखो अगर यहाँ पे तो हम लोग जनरली हाइट क्या होता है, अर्थ का रेडियस से छोटा होता है, ठीक है। अगर हाइट ज़्यादा हो गया तो अलग लॉ काम करता है, उसमें वो काम करता है G zero into one by two H by R, वहाँ पे दुगना होता है हाइट को, ओ-, ओके। और अगर डेप्थ दिया रहेगा same as G equals to G zero, because that is directly proportional, acceleration due to gravity ये 9.8 न्यूटन होगा। ये जी जीरो का वैल्यू gravity होगा, ठीक है, वो 9.8 हर वक्त इसका वैल्यू रहेगा, into one by D by R. समझ में आ गया? All are same, only D equals to depth. इस फॉर्मूला में सब कुछ ही सेम है पहले के तरह, बस डी इक्वल्स टू डेप्थ हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे न्यूमेरिकल्स करने में काम आएगा, ज़रा सा नोट कर लो इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेन थिंग्स जो है Acceleration due to gravity, अच्छे से समझो Acceleration due to gravity क्या होता है। मतलब पहले से एक बार और देख लो, अगर तुमको समझ में नहीं आया तो तुमको समझ में ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। ये देखो Acceleration due to gravity में हम लोगों को कंसिडर करना पड़ेगा कि बॉडी कितना भी ऊपर में होना क्यों, उसका अर्थ का रेडियस से वो नेग्लिजिबल है, इसीलिए हम लोग bigger R equals to smaller R लिखते हैं और उसी के हिसाब से यहाँ पे बिगर आर का होल स्क्वायर लिखते हैं। और यहाँ पे एफ एक फोर्स होता है ना, ग्रेविटेशनल पुल, ग्रेविटेशनल फोर्स और ग्रेविटेशनल पुल होता है एफ, और उसी को क्या कर कहते हैं, डब्ल्यू कहते हैं, weight, and that's equals to M G. जब ये तुमको समझ में आ गया तो तुम ये बहुत आसानी से निकाल पाओगे। G acceleration due to gravity equals to G M by R square, बहुत आसानी से निकाल पाओगे।
और ठीक है, आई होप कि तुमको acceleration due to gravity and its expression बहुत अच्छे से समझ में आया। एक बार पीछे वाला ये सारे नोट कर लो, this is important for your numericals. अभी इसका डिडक्शन नहीं ज़रूरत है तुमको, बस न्यूमेरिकल्स करने के लिए बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है, उसी में न्यूमेरिकल्स अच्छे से करने के लिए मैं ये लिख के दिया हूँ तुम लोगों को। ठीक है, आज के वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं। Bye bye, thanks.